जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, आज की वीडियो में हम क्लास ट्वेल्व का हिस्ट्री का चैप्टर फाइव यात्रियों के नजरिए इस चैप्टर के जितने भी इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड एमसीक्यू क्वेश्चन है जो कि आज की इस वीडियो में करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे मेरे एक ही रिक्वेस्ट है कि यदि आप भी क्लास ट्वेल्व का फाइनल बोर्ड एग्जाम में अच्छे नंबर लाना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि दोस्तों यदि आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देख लेते हैं तो मैं आपको गारंटी के साथ कर सकता हूँ कि आपका इस चैप्टर से एक भी एमसीक्यू क्वेश्चन छूटने की संभावना नहीं, क्योंकि दोस्तों इस चैप्टर के जितने भी इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड एमसीक्यू क्वेश्चन है जो कि आज की इस वीडियो में करा दिए गए। तो चलिए मेरा टाइम वेस्ट किए आज की सुपर फास्ट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों यहाँ पे टॉप पच्चीस इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन बताया जाएगा और आप पच्चीस क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन का आंसर आप सही सही कर पाए, प्लीज लास्ट में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखिएगा, क्योंकि दोस्तों आप जितना ज़्यादा क्वेश्चन पढ़िएगा उससे दोस्तों आपका नॉलेज उतना ही अधिक बढ़ेगा, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड जो कि आपके स्क्रीन पर है कि फ्रांसवा बर्नियर किस देश से भारत आया था, उसका नाम था। आने वाला ये फ्रांसवा बर्नियर है वो कौन सा देश से भारत आए थे? दोस्तों फ्रांसवा बर्नियर जो है वो फ्रांस से बाहर भारत आए थे। तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर है फ्रांस। दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर जो है वो क्वेश्चन में ही छुपा हुआ, क्योंकि दोस्तों फ्रांसवा बर्नियर जो है वो फर्स्ट है फ्रांस और फ्रांसवा बर्नियर, तो राइट आंसर जो है वो फ्रांस हो जाएगा। कब आए थे फ्रेंड? तो ये जो फ्रांसवा बर्नियर है वो सत्रहवीं सदी में भारत आए थे। तो कई बार क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि फ्रांसवा बर्नियर भारत कब आए, तो सत्रहवीं शताब्दी में आए थे, सत्रहवीं सदी में आए थे। अगर ईस्वी पूछा जाएगा फ्रेंड तो ईस्वी हो जाएगा सोलह सौ छप्पन। जी हाँ दोस्तों, सोलह सौ छप्पन में जो है वो फ्रांसवा बर्नियर भारत आए थे। और इनका जन्म जो फ्रेंड कब हुआ था? तो फ्रांसवा बर्नियर का जो जन्म है वो सोलह सौ बीस ईस्वी में हुआ था। कहाँ पर हुआ था फ्रेंड? तो फ्रांस के जोई नामक स्थान पर हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट टू में दिया गया कि इब्न बतूता के अनुसार मुल्तान से दिल्ली की यात्रा में कितने दिन लगते थे, उसको उसकी संख्या थी। आने वाले ये जो इब्न बतूता के अनुसार जो है वो मुल्तान से दिल्ली जाने में कितनी दिन का समय लगता था वो आपको बताना। दोस्तों इब्न बतूता के अनुसार जो है मुल्तान से दिल्ली जाने में जो है वो लगभग चालीस दिन का समय लगता था। तो ऑप्शन ये यहाँ ये यहाँ पे राइट आंसर होगा चालीस दिन। दोस्तों यहाँ पे मुल्तान से दिल्ली पूछा गया और यदि दौलताबाद से दिल्ली पूछा जाएगा तो दौलताबाद से जो दिल्ली की दूरी थी वो भी चालीस दिन का समय लगता था, ठीक है। और यदि सिंध से दिल्ली की बात करें तो सिंध से जो दिल्ली का जो जाने में समय लगता था वो पचास दिन लगता था, ठीक है। तो आपसे कोई क्वेश्चन में किसी टाइप से पूछा जा सकता है, आपको कॉन्फिडेंस से एकदम अच्छी तरीके से पढ़ना, ठीक है। नेक्स्ट थ्री में कि मोहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली के काजी किसे नियुक्त किया था। काफी ज़्यादा वीवीआई क्वेश्चन है आपके एग्जाम्स के लिए कि जो मोहम्मद बिन तुगलक यानी एमबीटी जो है वो दिल्ली का काजी किसे नियुक्त किया था। तो दोस्तों ये जो दिल्ली का काजी है वो इब्न बतूता का नियुक्त किया था। तो ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा इब्न बतूता, ठीक है। दोस्तों इब्न बतूता जो है फ्रेंड वो एमबीटी के कार्यकाल में भारत आए थे। तो क्वेश्चन में आपसे ऐसे भी पूछा जाता है कि इब्न बतूता जो है वो किसके कार्यकाल में भारत आए थे, तो एमबीटी के कार्यकाल में। कब आए थे फ्रेंड? तो तेरह सौ तैंतीस ईस्वी में आए थे, ठीक है, चौदहवीं सदी में। नेक्स्ट फोर में देखिए जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए कि तहकीक ये हिंद में किसका यात्रा वृत्तांत है। आने को ये तहकीक ये ये हिंद है इसमें किसके बारे में बताया गया है? तो दोस्तों ये जो तहकीक ये हिंद है इसमें अल-बिरूनी के बारे में बताया गया है। तो ऑप्शन ये यहाँ पे राइट आंसर होगा अल-बिरूनी। दोस्तों ये जो तहकीक ये हिंद है इस पुस्तक को जो है वो किताब उल हिंद के नाम से भी जाना जाता है। तो आपसे यहाँ पे ऐसे भी पूछा जाता है कि किताब उल हिंद में किसका यात्रा वृत्तांत है, तो अल-बिरूनी का, ठीक है। ये जो पुस्तक है फ्रेंड वो कौन सा भाषा में लिखा गया था? ये तो ये जो पुस्तक है वो अरबी भाषा में लिखा गया। तो आपसे कई बार क्वेश्चन में पूछा जाएगा कि ये जो तहकीक ये हिंद है वो कौन सा भाषा में लिखा गया था, तो अरबी भाषा में। ये जो पुस्तक है वो कितने अध्यायों में लिखा गया था, तो टोटल अस्सी अध्याय इसमें, ठीक है। और ये जो पुस्तक है वो कब प्रकाशित हुई थी? तो दोस्तों ये जो पुस्तक है फ्रेंड वो दस सौ तीस ईस्वी में प्रकाशित हुई थी, ठीक है।
नेक्स्ट फाइव में देखिए कि मेगास्थनीज कौन था? आने आपको ये जो मेगास्थनीज है वो कौन था? तो दोस्तों मेगास्थनीज जो है वो एक राजदूत था और ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर होगा राजदूत। फ्रेंड यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन बताए जा रहे हैं ये सभी क्वेश्चन आपके क्लास ट्वेल्व फाइनल बोर्ड एग्जाम के लिए काफी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाले, तो प्लीज आप इन सभी क्वेश्चन को अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट सिक्स में देखिए कि भारत की किन तीन भाषाओं के ग्रंथों में अरबी भाषा में हुए अनुवादों से अलबिरूनी परिचित था वह थी। आने को ये जो अलबिरूनी है वो इनमें से कौन कौन भाषा से परिचित था वो आपको बताना है। दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर है यह संस्कृत, पाली और प्राकृतिक, ठीक है। तो ऑप्शन ये यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सेवन में दिया गया कि मार्को पोलो ने तेरहवीं शताब्दी में किस स्थान से चलकर चीन और भारत की यात्रा किया था, उसका नाम था। आने वाले ये जो मार्को पोलो है वो तेरहवीं शताब्दी जो है वो कौन से स्थान से चलकर जो है वो चीन और भारत की यात्रा किया था वो आपको बताना। दोस्तों ये जो मार्को पोलो है वो वेनिस से चलकर जो दोस्तों वो भारत और चीन की यात्रा किया था। तो ऑप्शन ये यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा वेनिस, ठीक है। नेक्स्ट एट में जो कि काफ़ी ज़्यादा वीवीआई क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को सभी आप लोग वीवीआई कर लीजिएगा कि अलबिरूनी जो है वो भारत की शताब्दी में आया था। कई बार क्लास ट्वेल्व फाइनल बोर्ड में पूछा जाता है कि अल-बिरूनी है वो भारत कब आए थे, तो दोस्तों अल-बिरूनी जो है वो भारत कौन सी शताब्दी में आया था, तो दोस्तों अल-बिरूनी जो भारत है वो ग्यारहवीं शताब्दी में आया था। तो आपसे ये ये यहाँ पे राइट आंसर होगा ग्यारहवीं शताब्दी, ठीक है। और यदि बात करें कौन सा ईस्वी में आया था तो दस सौ चौबीस ईस्वी में जो फ्रेंड वो अलबिरूनी भारत आए थे। तो कई बार आपसे ईस्वी भी पूछा जा सकता है, तो दस सौ चौबीस ईस्वी में अलबिरूनी भारत आए थे। और यदि बात करें इनका जन्म कब होता, तो दोस्तों इनका जो जन्म है वो चार दिसंबर नौ सौ तिहत्तर ईस्वी को हुआ था। कहाँ पर हुआ था फ्रेंड, तो उज्बेकिस्तान के ख्वारिज्म में हुआ था। और इनकी मृत्यु की बात करें तो इनकी जो मृत्यु है वो दस सौ अड़तालीस ईस्वी में हुआ था। तो क्वेश्चन में आपसे किसी टाइप से पूछा जा सकता है, आपको कॉन्सेप्ट बाय कॉन्सेप्ट पढ़ना है। नेक्स्ट नाइन में कि इब्न बतूता की भारत यात्रा को किस शताब्दी से संबंधित माना जाता है? आने वाले इब्न बतूता के अनुसार जो है वो भारत जो है वो कौन सा शताब्दी में यात्रा किया था वो आपको बताना। दोस्तों इब्न बतूता जो है वो भारत जो है वो चौदहवीं शताब्दी में यात्रा किया था। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर होगा चौदहवीं शताब्दी, ठीक है। और यदि बात करें कि ईस्वी कौन से ईस्वी में इब्न बतूता भारत आया था तो तेरह सौ तैंतीस में जो फ्रेंड वो इब्न बतूता जो है वो भारत आए थे। और यदि बात करें कि इब्न बतूता है फ्रेंड्स इसे जो है वो घोंसले से निकलता पंछी भी कहा जाता है। तो आपसे कई बार क्वेश्चन में पूछा जाता है कि घोंसले से निकलता पंछी किसे कहा जाता है, तो इब्न बतूता को। और मात्र बाईस वर्ष की उम्र में जो फ्रेंड वो इब्न बतूता अपने घर को छोड़ देते उस समय इनका जो फ्रेंड, तो कई बार क्वेश्चन में ऐसे पूछा जाता है इब्न बतूता कितने वर्ष की उम्र में अपने घर को छोड़े थे, तो बाईस वर्ष की उम्र में छोड़े थे। कब छोड़े थे, तो तेरह सौ पच्चीस। नेक्स्ट टेन में फ्रेंड कि फ्रांस बर्नियर किस देश से भारत आया था। काफी ज़्यादा भी क्वेश्चन है, ये जो फ्रांस बर्नियर है वो कौन से देश से भारत आए थे, दोस्तों फ्रांस बर्नियर जो है वो फ्रांस से बाहर भारत आए थे। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा फ्रांस। कब आए थे फ्रेंड, तो सोलह सौ छप्पन ईस्वी में आए थे। कई बार क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि फ्रांस बर्नियर जो है वो भारत कब आए थे, तो सोलह सौ छप्पन ईस्वी में। कौन सी शताब्दी में आए थे, तो सत्रहवीं शताब्दी में। और गए कब थे फ्रेंड, तो गए ये जो गए थे वो सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में जो है वो भारत छोड़कर गए थे, ठीक है। नेक्स्ट इलेवन में है कि इब्न बतूता के अनुसार उसे मुल्तान से दिल्ली की यात्रा में कितने दिन का समय लगता है। आपको ये इब्न बतूता के यात्री के अनुसार जो है वो मुल्तान से दिल्ली जाने में कितना दिन समय लगता था, तो दोस्तों मुल्तान से जो दिल्ली जाने में समय लगता था वो चालीस दिन का समय लगता था। तो ऑप्शन यहाँ पे ये राइट आंसर होगा चालीस दिन, ठीक है।
नेक्स्ट दिया गया ट्वेल्व में जो कि काफ़ी ज़्यादा भी क्वेश्चन है कि रीला के रचनाकार का नाम है, यानी ये किताब उल रिहला यहाँ पे शॉर्ट नाम दे दिया, ये जो रिहला है इसके रचनाकार कौन है? तो दोस्तों ये रिहला है फ्रेंड, इसके रचनाकार जो है वो इब्न बतूता है। तो ऑप्शन ये आपका राइट आंसर होगा इब्न बतूता, ठीक है। ये कौन सा, ये जो इब्न रिहला किताब उल रिहला फ्रेंड, ये कौन सा भाषा में लिखा गया? तो ये जो है अरबी भाषा में लिखा गया। तो कई बार आपसे क्वेश्चन में पूछा जाता है कि किताब उल रिहला जो है वो कौन सा भाषा में लिखा गया है? तो अरबी भाषा में लिखा गया है। ये जो पुस्तक है वो कब प्रकाशित हुई थी? दोस्तों ये जो पुस्तक है वो तेरह सौ सत्तर ईस्वी में प्रकाशित हुई थी। कई बार क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो किताब उल रिहला है वो कब प्रकाशित हुई थी? तो तेरह सौ सत्तर ईस्वी में, ठीक है। देखो थर्टीन में देखें कि इब्न बतूता किस देश का निवासी था। काफी ज़्यादा भी क्वेश्चन है कि जो इब्न बतूता है वो कौन से देश के निवासी थे? तो दोस्तों इब्न बतूता जो है वो मोरक्को के निवासी थे। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर होगा मोरक्को, ठीक है। दोस्तों इब्न बतूता का जो जन्म है फ्रेंड वो चौबीस फरवरी तेरह सौ चार ईस्वी में मोरक्को के तेंजियर शहर में हुआ था। तो कई बार क्वेश्चन में ऐसे पूछा जाता है कि इब्न बतूता का जो जन्म है वो कब हुआ था? तो चौबीस फरवरी तेरह सौ चार ईस्वी को, ठीक है। कहाँ पे हुआ था? तो मोरक्को के तेंजियर शहर में। नेक्स्ट फोर्टीन में देखा कि इब्न बतूता ने अपनी यात्रा का विवरण किस भाषा में लिखा था? यानी आपको ये इब्न बतूता के अनुसार जो अपनी यात्रा किया उसका जो विवरण है वो कौन सा भाषा में किया था? तो दोस्तों इब्न बतूता का जो यात्रा है वो अरबी भाषा में किया था। अपनी किताब उल रिहला जो है उसका जो है अरबी भाषा में किया गया था। तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर होगा अरबी। नेक्स्ट फिफ्टीन है कि गुप्त काल में कौन चीनी यात्री भारत आया था? ये गुप्त काल में कौन से इनमें से चीनी यात्री जो है वो भारत आए थे? तो यहाँ पे राइट आंसर फ्रेंड ऑप्शन बी होगा फहान, ठीक है। फहान जो है वो भारत आए थे। नेक्स्ट सिक्सटीन में दिया गया कि दिल्ली से दौलताबाद किस शासक ने अपनी राजधानी परिवर्तित किया था? यहाँ पर थोड़ा सा मिसप्रिंटिंग हो गया कि दिल्ली से दौलताबाद किस शासक ने अपनी राजधानी परिवर्तित किया था? तो दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर जो है वो होगा मोहम्मद तुगलक, यानी मोहम्मद बिन तुगलक। एमबीटी जो है वो दिल्ली से जो है वो अपनी राजधानी जो है वो परिवर्तित दौलताबाद कर लिया था। तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर होगा। और यदि बात है जो मोहम्मद बिन तुगलक है फ्रेंड, इनका कार्यकाल कब से कब तक था? तो इनका जो कार्यकाल है फ्रेंड वो तेरह सौ पच्चीस से लेकर के जो है फ्रेंड वो तेरह सौ इक्यावन के बीच जो है इनका कार्यकाल था। तो कई बार आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि नेक्स्ट सेवनटीन में देखिए कि वास्को डिगामा कब भारत पहुंचा। अब ये क्वेश्चन कि अब ये जो वास्को डिगामा है वो भारत कब पहुंचे थे? दोस्तों वास्को डिगामा जो है वो सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में भारत पहुंचे थे। तो ऑप्शन ये यहाँ पे राइट आंसर होगा सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे। फ्रेंड जिन भाई और बहनों ने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया उन लोगों को तहे दिल से धन्यवाद। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया यार प्लीज आप अपने सुंदर से हाथों से चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि मैं हर एक सब्जेक्ट का और हर एक चैप्टर का इंपॉर्टेंट एमसीक्यू इस चैनल के प्लेलिस्ट में करवा दिया हूँ और आगे आने वाले समय में और भी चैप्टर का इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन करवा दूंगा, ठीक है। देखो एटीन में देखिए कि मार्को पोलो ने तेरहवीं शताब्दी में जिस स्थान से चलकर चीन और भारत की यात्रा किया उसका नाम क्या था? यानी ये मार्को पोलो के अनुसार वो जो कौन सा स्थान से चलकर चीन और भारत की यात्रा किया था वो आपको बताना है। तो क्वेश्चन में एटीन का जो राइट आंसर है वो जो वेनिस, जी हाँ दोस्तों वेनिस से जो चलकर है वो चीन और भारत की यात्रा किया था। तो ऑप्शन ये यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट नाइनटीन में कि किताब उल रेहला में किसका यात्रा वृत्तांत मिलता है ना? वो जो किताब उल रेहला है इसमें किसका यात्रा वृत्तांत मिलता है? तो दोस्तों किताब उल रेहला में जो है वो इब्न बतूता का यात्रा के बारे में बताया गया था। ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर होगा इब्न बतूता, ठीक है। दोस्तों ये जो पुस्तक है कौन सा भाषा में लिखा गया था? तो ये जो पुस्तक है वो अरबी भाषा में लिखा गया था, ठीक है।
नेक्स्ट ट्वेंटी में दिया है कि भारत को डाक व्यवस्था का वर्णन अपने यात्रा वृत्तांत में कौन किया था? आने वाले भारत की डाक व्यवस्था के बारे में जो है वो किसने अपने पुस्तक में किया था? तो दोस्तों इब्न बतूता जो है वो भारत की डाक व्यवस्था के बारे में वर्णन किए थे। तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर होगा इब्न बतूता। दोस्तों भारत की डाक व्यवस्था जो है वो दो तरह से बताते हैं, एक अश्व डाक व्यवस्था और एक पैदल डाक व्यवस्था। तो कई बार क्वेश्चन में ऐसे पूछा जाता है कि इब्न बतूता के अनुसार जो है वो डाक व्यवस्था कितने प्रकार के होते हैं? तो, तो दो डाक व्यवस्था, ठीक है, अश्व डाक व्यवस्था और पैदल डाक व्यवस्था।
नेक्स्ट ट्वेंटी वन में दिया फ्रेंड कि लाहौर में एक बारह वर्षीय बालिका को जबरदस्ती सती बनाए जाने की प्रमाणिक घटना का आंखों देखा हाल किसने किस विदेशी यात्री ने बताया था? आने को ये जो लाहौर में बारह वर्षीय बालिका थी, इसको जो जबरदस्ती जो सती प्रथा पर जलाया था, इसको कौन सा यात्री ने देखा था? तो दोस्तों इसको इब्न बतूता के द्वारा देखा गया था। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर होगा इब्न बतूता। जी हाँ दोस्तों, इब्न बतूता जो है वो यात्रियों का यात्री करने का काफी ज़्यादा शौकीन रखता था और जिसके कारण इधर से उधर हमेशा घूमते रहता था, ठीक है। नेक्स्ट ट्वेंटी टू में देखा है कि मध्ययुगीन यात्रियों का सरताज किस यात्री को कहा जाता है? आने को ये मध्ययुगीन यात्रियों का जो सरताज है वो कौन सा यात्री को कहा जाता है? तो दोस्तों ट्वेंटी टू का जो राइट आंसर फ्रेंड वो हो जाएगा ऑप्शन बी मार्को पोलो। जी हाँ दोस्तों, मार्को पोलो को जो है वो मध्ययुगीन यात्रियों का सरताज कहा जाता है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट ट्वेंटी थ्री में देखिए फ्रेंड कि जैसे घोंसले को पंछी छोड़ता है उसी तरह किसी यात्री ने यात्रा पर जाने हेतु अपने घर को छोड़ा, ये जो कथन है वो ये किसका किसने कहा फ्रेंड? यानी कोई भी यहाँ पे क्वेश्चन में आपसे ऐसे पूछा जाता है कि कौन सा यात्री को जो है वो घोंसले से निकलता पंछी कहा जाता है? तो दोस्तों इब्न बतूता को जो है वो घोंसले से निकलता पंछी कहा जाता है। तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर होगा इब्न बतूता। जी हाँ दोस्तों, इब्न बतूता जो है वो मात्र बाईस वर्ष की उम्र आयु में जो है वो अपने घर को त्याग दिए थे, घर से घूमने के लिए निकल गए थे। और कब घर से निकले थे फ्रेंड? तो ये जो है वो तेरह सौ पच्चीस में जो फ्रेंड वो इब्न बतूता जो है अपने घर को त्यागे थे, ठीक है। तो आपसे कोई बार क्वेश्चन में ऐसे पूछा जाता है कि इब्न बतूता जो है वो अपने घर को कब छोड़ा था? तेरह सौ पच्चीस में, कितने वर्ष की उम्र में? तो बाईस वर्ष की उम्र में। लेकिन ट्वेंटी फोर में देखा है कि हुमायूं के दरबार में कौन अफ्रीकी यात्री भारत आया ना? ये हुमायूं के दरबार में है, इनमें से कौन सा अफ्रीकी यात्री जो है वो भारत आया था? ऑप्शन ए है Abdul Razzaq, option B Al Biruni, C है बर्नियर, डी इनमें से कोई नहीं। दोस्तों यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। जिन्होंने ये जो ये सभी यात्री हैं ये जो है वो हुमायूं के दरबार में अफ्रीकी यात्री भारत नहीं आए थे, ठीक है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट ट्वेंटी फाइव में देखिए कि कैप्टन हॉकिंस किस मुगल शासक के दरबार में आया था? ये कैप्टन हॉकिंस है ये कौन सा मुगल शासक के दरबार में आया था? तो दोस्तों ये जो आया था ये जहांगीर के दरबार में आए थे। तो ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा जहांगीर। तो फ्रेंड्स आज की स्टूडेंट बस इतना ही है। दोस्तों आप पच्चीस क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन का आंसर आप सही सही कर पाए प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखिएगा। और दोस्तों यदि आप भी क्लास ट्वेल्व का फाइनल बोर्ड एग्जाम में अच्छे नंबर लाना चाहते हैं तो आपको ज़्यादा कुछ भी नहीं करना। करना क्या कि फ्रेंड्स आपको हर एक चैप्टर का इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन करते जाना है जो कि इस चैनल के प्लेलिस्ट में करवा दिए गए। और यदि आपने नहीं देखे तो प्लीज़ आप वहाँ से जाकर हर एक चैप्टर का और हर एक सब्जेक्ट का इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन देख सकते हैं जो कि इस चैनल के प्लेलिस्ट में करवा दिया गया। और जिन भाई और बहनों ने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया उन लोगों को तहे दिल से धन्यवाद। और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया यार प्लीज़ आप अपने सुंदर से हाथों से चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि फ्रेंड मैं आप लोगों के लिए इस तरह और भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन लाते रहूँगा, ठीक है।